संस्कृत EPG पाठ्षालायां भवतां सर्वेशां हार्दं स्वागतं ममनाम रमेश कुमार पांडेयाह अहम श्री लाल भादुर शास्त्री राष्टिय संस्कृत विद्या पीठस्य कुलुपति अस्मी अध्य अस्मिन पाठे वयम ध्वन्यालोकम अधिकर्थ्य चरचाम कुर्महा तत्र आदव ध्वन्यालोक कारस्य आनन्द वरधनस्य परिचियम अधिकर्थ्य ततह परम ध्वन्या लोकस्य कारिका व्रित्ति भागम अधिक्रित्य वयं चर्चाम कुर्माहा अत्र जे पाठ्थ्यांश विश्याह भविश्यंती तेशु आदव प्रस्तावना अनंतरम आनंदवर्धनस्य समयाह स्थानंचे कारिका व्रित्ति लेखक विमर्शह आनंदवर्धनस्य कृतयह आनंदवर्धनस्य आचारियत्वं आनंदवर्धनस्य दर्शनं पांडित्यंचे काभ्यत तो समाहारे समुन मेशेचे आचारिय आनंदवर्धनस्य अवदानं इदानिं प्रस्तावना प्रारभ्यते तत्र आदव आनंद वर्धनस्य परिचयाहा काभ्य शास्त्रस्य परंपरायाम आनंद वर्धनहा अत्यंतम प्रशस्तह आचारिया अस्ति साहित्य शास्त्र परंपरायाम अस्य ग्रंथह धन्या लोकहा वस्तुतह युगप्रवर्तको ग्रंथह वर्तते अयम ग्रंथाहा काब्या लोकहा तथाच साहित्या लोक इतिनामना अपी कैश्चित आचार्येही संकेतितहा विद्यते भारतिय काब्यशास्त्र चिंतन यात्रायाम ध्वनिसिध्धान तहा मध्य विराजते असमात पूर्वस्य काब्यशास्त्र स्य चिंतनम आनंद वर्धनम अधिकृत्य प्रवर्तते ध्वनिसिध्धान तहा काब्यशास्त्रेशु प्रायसह चरचायाह विशयो जाताहा मम्मट, विश्वनाथ, पंडित राज, प्रभृतिविही, अयं सिद्धान्तह समर्थितह, धन्यालोक कारस्य, महत्वं स्वी कुर्वता, आचारियेण, राजशेखरेण, यत प्रोक्तम, तत पद्यम, सूक्ति मुक्तावल्याम एव विद्यते, ध्वनिनाति गभीरेण, काब्यतत्व निवेशिन, आनंद वर्धनह कस्य, नासीदानंद वर्धनह, धन्यालोकस्य, दीपशिखा, टीका कारह, डॉक्तर चंडिका प्रसाद शुक्लह, कथयती, साहित्य शास्त्रे, अस्य महतो क्रंथस्य तदेवस्थानम विद्यते, जदस्थानम व्याकरण शास्त्रे, पाणिनेहे अश्टा धैयाह, तथाच्य वेदांत दर्शने, वादरायनस्य व्रह्म सूत्राणां बर्तते, पुनस्य सवक्ति, अस्मिन, ध्वन्यालो के ग्रंथे, जेशाम सिद्धान्ता नाम प्रतिपादिनम कृतं बर्तते, तेशाम एव समर्थनम, व्याक्षानंचे, तेशाम सिद्धान्ता नाम अनुसरणंचे, अभिनव गुप्त, मम्मट, हेमचंद्र, विश्वनात, पंडित राज जगन्नाथादि, प्रफिर्त यहा, धुरीनाहा, साहित्य मनीश्णाहा अकुरवन, अनेन, ग्रंथ रतनेन, गुण, रीत, अलंकारादि, काभ्यांगानाम यतोचितम मुल्यांकनम विधाय, काभ्ये तेशाम उचितस्य स्थानस्य व्यवस्था व्यधाय, तथाचे काभ्यस्य यत्वास्तविकं सौंदरियं तस्य परिख्णस्य दृष्टिही प्रदत्ता, अस्मिन विशय पंडित राजेन उक्तम ध्वनिकृताम अलंकार सरणी व्यवस्था पकत्त्वाद इती, एवं काभ्यशास्त्रस्य प्रशस्तह आचार्यह, आनंद वर्धनह, तस्य च ग्रंथह, धन्यालोकह, सिध्यते, अस्य आचार्यस्य पितुहु नाम नोणह, अथवा नोणो पाध्यायह आसीत, देवी शतके यतोक्तम देव्याह स्वप्नोद गमादिष्ट देवी शतक संगया देशिता नुप मा माधा ततो नोण सुतो नुतिम, आनंद वर्धनस्य समयह स्थानंच, आनंद वर्धनह कभिह अपि आसीत, आचार्यह अपि आसीत, कविरूपेन अस्य उल्लेखाह कल्हणेन स्वकिये ग्रंथे राजतरंगिन्याम विहिताह, तथा विल्हणेन आनंद वर्धनस्य स्थितिही काश्मीर नरेशस्य अवंति वर्मणह राज्यकाले प्रतिपादिताह, मुक्ताकण शिवस्वामी कविरानंद वर्धनह प्रथामरतना करस्चागात सामराज्येवंति वर्मणह एतेन प्रतियते यत आनंद वर्धनह मूलतह कश्मीर निवासी, अवंति वर्मणह राज्यकालतह, ख्रीष्ट शताब्द्याह, नवम शताब्द्याम एव आसीत, अतो विद्वद्भी ही नवम्याम ख्रीष्ट शताब्द्याम उत्तरार्धे, अस्य इस्थितिही स्वीकृताह, जल्हणेन सुक्ति मुक्तावल्याम संदिक धतया राजशे खरस्यकानचित पद्यानी उद्ध्रितानी तेशु एकम इदमं अस्ते, ध्वनिनाति गभीरेन काभ्य तत्व निवेशिना आनंद वर्धनाह कस्य नासीद आनंद वर्धनाह असमिन पद्य आनंद वर्धनाह आचारियाह ध्वनि प्रवर्तकत्वेन प्रतिपाधिताह। एतद अतिरिक्तं राज शेकरस्य काभी मीमांसायां आनंद वर्धनस्य मतानियपी संकेतितानि संति तद यथा प्रतिभाव वितुपत्योहो प्रतिभा स्रीयशी इत्यानंदाहा तदाह अवितुपत्तिकृतोदोशः शक्त्या संव्रियते कवेहे यस्त्वशक्तिकृतस्तस्य सजटित्यवावभासते राजशेखरस्य समयाह अपी सुनिष्चितह विद्यते देवो यस्य महेंद्रपाल निर्पतिही शिश्यो रभुग्रामनीही बालभारतस्य अनेन कथनेन राजशेखरो महेंद्रपालस्य गुरुहु उपाध्यायह आसीत इति प्रतियते कन्नवज शासकस्य महेंद्रपालस्य शिलालेखाह सब्तोत्तर नवशत ख्रीष्ट शताब्दस्य वर्तते राज्याम इतिहासह प्रायह सुनिष्चितो भवती पुनह अत्र शिलालेखे अपी उलेखाह समयस्य विद्यते अतो ध्वनिकारस्य आनंद वर्धनस्य समयह नवम्याम ख्रीष्ट शताब्द्याह उत्तरार्धे निष्चितह भवती अतह परम प्रशस्त आचार्यह आनंद वर्धनह तस्यच ग्रंथस्य उलेखाह सर्वईही एव आचार्यही प्रायशह कृतह तद यथा रुईकस्य अलंकार सर्वस्व ठीका कारेन समुद्र बन्धेन रुईकस्य पूरुवर्धिनाम पंच सिध्धानत आनाम प्रवर्धकानाम समुल्लेखं कुरवता तेशु ध्वनि सिध्धान्त प्रवर्तकह आनंदवर्धनह स्वीकृतह, महिम भट्टह ध्वन्यालों के प्रतिपादितस्य, ध्वनि सिध्धान्तस्य, खंडनम अकरोत, स्वकिये व्यक्ति विवेके ग्रंथादव सा कथयत यत, अनुमानें तरभावं सरवस्यव ध्वनेहे प्रकाशईतुं व्यक्ति विवेकं कुरुते प्रणम्य महिमा पराम वाचं। अन्यत्र अपि यत्रार्था शब्दोवा तमर्थ मुप्सर्जनी कृतस्वार्थव सारभूतो हिर्थाः स्वशब्देनाभि धेयत्वेन राजानकेन कुंतकेन अपि आनंद वर्धनस्य गाथा उद्धिता। ताला जाअंति गुडा जालादे सही अहेई धेप्यंती अरथांतर संक्रमित वाच्य उदाहरने गाथाईयं तथाचे स्निक्धश्यामल कांति लिप्त वियतो विल्लत्वलाका घनाह इती उदाहरन दोयं आनंद वर्धनेन प्रदत्तम। स्निक्धश्यामल इति पद्यम कुंतकेन पद वक्रतायाह उदाहरने प्रदत्तम। अतहा आनंद वर्धनस्य समयाह नमम शतकस्य प्रारंभे बर्तते। उक्तई ही संदरभे ही सुसिध्धम यत आनंद वर्धनह एकह युगांत कारी काब्यशास्त्री यस्य प्रभावह पस्चाद वर्तिशु काब्यशास्त्री आचारियेशु दृष्यते। ध्वन्या लोकस्य कारिका व्रित्ति लेखक विमर्षाह इदानिम प्रस्तुयते। ध्वन्या लोकस्य रचनायां त्रयह अंशाह विद्यंते। मूलाह कारिकाः बृत्तिही परिकरश्लोकाश्चे उदाहरनानी उदाहरनेटू तम समयम यावत प्रणीता नाम ग्रंदानाम संस्कृत प्राकृत योहु श्लोकाः गाथाह्श्चे समुदाहरिताहा क्वचित स्वस्य चे विशम बाने लीलादी ग्रंथस्य अपी गाथा हा समुदाहरिता हा संती किन्तु कारिकायाहा वृत्तेहे चा प्रणेत्रि विशय प्रश्णायम उदेत यत एकेन आनंद वर्धनेन कारिकाहा वृत्तेहा चा प्रणीताहा अधवा कारिका कारहा अन्यहा वृत्तिकारश्च अन्यहा अस्मिन विशय धन्या लोकस्य उत्तर वर्तिनह ग्रंथकाराह यही धन्या लोकस्य कारिकाह बृत्ति भागाह सिद्धानताह च्य समुर्दाहरताह तेशु बरगत्वयम विद्यते एकह वर्गह कारिका बृत्ति कारयोह भेदम मनुते अन्यहा वर्गह कारिका बृत्ति प्रणेत्री रूपेण एकम एवा आचारियम स्वीकरोती प्राचीनेशु एव आचारियेशु श्रीमत अभिनव गुप्त पादाचारियाह यहा धन्या लोकस्य लोचन टीकाम आकरोत्थ सकारिकाकारं बृत्तिकारंच प्रिथक प्रिथक मनुते से लोचन टीकायम कारिकायाह रचैतारं कारिकाकारह कारिकाकृत अथवा मूलकृत इति कथयती तथाचे बृत्ति रचैतारं बृत्तिकारह बृत्तिकृत शास्त्रकारह अथवा ग्रंथकारह इति कथयती यद्यापी अभिनव गुप्त पादाहा स्वस्याम नाच्च्यश्य अभिनव भारत्याम टीकायाम क्वचित चे लोचन टीकायाम अपी एता दिशानी वाक्यानी कथ्यंती यही स कारिका कारे बृत्ति कारे च भेदम नकरौती इति प्रतियते किन्तु लोचन उक्तिशु सा प्रायहा कारिका कारे वृत्तिकारे चा भेदम करोती। व्यक्ति विवेक कारेन महिम भट्टेन ध्वनिकारस्य वचनानी अनुमाने अंतरभावं उद्धिष्य समिक्षितानी। सा कारिका वृत्तिकारे योह भेदम नमनुते अन्य प्रतिहारेंदु राज, कुन्तक, क्षेमेंद्र, मम्मट, हेमचंद्र, विश्वनाथ, जगनाथ, प्रभृतेहा कारिका कारे वृत्तिकारे योह भेदप्रतिपादने नजागुरू काहा द्रिश्यनते। एते प्रायशह केवलम ध्वनिकार शब्दम प्रयुन्जानाह प्राप्यन ते अरवाची नेशु बिद्वत्सु अपी कारिकाकार ध्वनिकार विशय आईक्यमत्यम नास्ति महामहोपाध्याय कुपुस्वामी शास्त्री डॉक्टर ए शंकरन डॉक्टर शातकरी मुखरजी डॉक्टर केसी पांडेयह आचार्य रेवा प्रसाद दुवेदी डॉक्टर चंडिका प्रसाद शुकलह डॉक्टर के कृष्ण मूर्तिष्चे एक एव कारिका बृत्तिकारा इति मन्यन्ते किन्तु डॉक्टर भुल्लर आचार्य जैकेवी डॉक्टर की था महामःओ पाध्याय डॉक्टर वीवी काणे डॉक्टर यसकेडे प्रफेसर यसवी भट्टाचार्य इत्याद यहा उभयो हो प्रथक-प्रथक मन्यन्ते वस्तुतह इम भ्रांतिही विशेश रूपेण अभिनो गुप्तस्य लोचर टीकया समुत्पन्ना यत्र कारिका कारहा वृत्तिकारश्य इति रूपेण उल्लेखा विद्यते हैं वस्तुतह नास्ति अत्र वास्तवी कहा कश्चनापी वृत्तिकृत टीका कृतोह भेदहा अपितु आचार्यस्य एशा व्याख्यान पद्धतिहें अतहा अभिनो गुप्त पादस्य व्याख्यान शैलीम नजानंतह समीक्षकाहा धन्या लोकस्य कारिका वृत्तिकर्तृत्ति योह भेदम अनुभवन्ति प्रकाश यंति चे परंपराम अनुरुंधानाहा तात्परियग्याहतु अविकलो ध्वन्यालों को राग्याहा आनंद वर्धनस्य एव रचना इती सिद्धान्ते यंति एवं कारिका बृत्तिकार पार्थक्यम भवतु नामे विवाद विशयाह किन्तु बहवो विशयाहा ध्वन्यालों के संती ये केवलं वृत्तव प्रोक्ताह ते कारिकासु नसंती जथा प्रथमो ध्योते ध्वनेहे अभाव वादिनाम उल्लेखाह उत्तर कारिकासु नास्ती केवलं त्रयो दश्याहा कारिकायाहा वृत्तव अस्ती पुनाह भाग्तवादिनां उत्तरं कारिकया प्रधत्तं किन्तु अलक्षणीयता वाद विवेचनं केवलं बृत्तव अस्ति इत्थं तदैव संगतं यदा उभयोहो करता एक येवस्यात इती दीप शिखा टीका करतुहु आचार्य चंडिका प्रशाद शुक्लस्य मतं स्वकिये आनंद वर्धन इती हिंदी ग्रंथे आचार्य रेवा प्रशाद दुवेदिनां कारिका वृत्तिकार भेद विशय विश्त्रितं समीक्षणं कृतं निश्कर्शत हा तेनोक्तम यत कारिकायाह वृत्तेहे च रचाईता अभिन्नह अरथात आनंद वर्धनेन कारिका तद वृत्तिश्य लिखिते भेदस्य दृष्टिही अभिनो गुपतेन प्रदत्त वस्तुतह धन्या लोकस्य कारिका कारह वृत्तिकारश्य एक येवं आनंद वर्धन आचारियाह सारतय कारिकाह सूत्राणिवा प्रथमत रचियंती पुनाह तद अर्थप्रतिपादन पूर्भकम यत कारिकासु नप्रतिपादितं तदपि योजियंती प्रतिभा शालिनी नौनोन मेशह स्वाभावी काह अतहा कारिका प्रणैना नंतरम जे नूतनाहा विचाराहा समुद्भवंती तेशामपी समायोजनम बृत्यादव आचारियाहा कुरुवंती अतहा धन्या लोकस्य कारिका बृत्य कारहा एक एवा सहर्दय मनहा प्रीतय इती प्रथम कारिकांश व्याच्छाने सहर्दयानाम आनंदो मनसी लभताम प्रतिष्ठाम इती कथनेन अपी स्वनामनहा सलेश माध्यमेन संकेतह अकारी वस्तुतह सहर्दय नाम कहा नकस्चिद आचारियह अपितु सहर्दय शब्दह ही ये शाम काब्यान शीलना भ्यास वशात विशदी भूते मनो मुकुरे वर्णनी ये तन्माई भवन योग्यता ते स्वहर्दय संवाद भाजह सहर्दयाह इती अस्मिन अर्थे अत्र प्रयुकतह भाव कहा भाव कहा रसि कहा सामाजि कहा प्रमाता इत्यादी रूपेन अस्य प्रयोगह भवती अन्ततह ध्वनि तत्वस्य व्याक्रतेहे श्रेयहा स्वस्मई नामने एवद दाती एतेन प्रतियते यत्थ समग्रस्य ग्रंथस्य करता आनंद वर्धने एवास्ती सत्काभ्यतत्व नय वर्त्म चिरप्रसुप्त कल्पम् मनह सुपरिपक्वधियां यदासीत तद्व्याकरोत सहर्दयो दयलाभहेतो रानंद वर्धने इति प्रतिता भिधाना केशुचित संस्करनेशु व्रित्तव एताद्रिशह स्लोकह प्रप्यते यस्मिन समस्तम विवेचनम स्वस्य एव प्रतिपाधितम सिध्यति इति इति काभ्यार्थ विवेकोयं चेतस चमतकृति विधाई सूर्भी रनुसित सारै रस्मद उपग्यो नविश्मार्यह अतहा कारिका वृत्तिकार एक एव आस्ते इति सिध्यति आनंद वर्धनस्य कृतयह इदानिं विवेचिताह संति धन्यालोकस्तु आनंद वर्धनस्य प्रसिध्धतमह ग्रंथाह यस्य चरचा तत निर्मिति कालतह अध्यावधियावत प्रचलंती तिष्ठति अन्य अपि प्रायह पंच ग्रंथाह शुयंते तेशु प्रथमह अरजुन चरित महाकाब्यम देवी शतकम बिशम बाण लीला तत्वा लोकह धर्मोत्तमा बृत्तिष्च एतेशु केवलम देवी शतकम उपलब्धम अस्ति अन्य ग्रंथाह संकेतिताह किन्तु इदानिंजावत अनुपलब्धाह तिष्ठति अरजुन चरितस्य बिशम बाण लीला याह च उल्लेखाह धन्या लोके कृताह बिशम बाण दिताह धन्या लोके उदाहरणानी दत्तानी संति कवि रूपेणा अपि आनंदवर्धनस्य प्रसिद्धि अस्ति कवि आनंदवर्धना इति रूपेण विल्लणों राजत रंगिन्याम अस्य उल्लेखं कृतवान तस्य कविकर्म बहुस पष्टम विद्यते अनेकानी स्वरचित पद्यानी धन्या लोके उदाहरणानी संति रूपक धनये समुद्धितम तस्य पद्यम वसुतह काभ्यस्य आदर्शय रूपम प्रस्ताउति तद्यता लावण्य कांती परिपूरित दिंग मुखेस्मिन स्मेरे धुना तब मुखे तरलात याक्षी छोभं यदेतिन मनागपी तेन मन्य सब्यक्त मेव जडराशिरयं पयोधि ही विरोधत धनेहे उदाहरणं सरवैक सरण्य मक्षय मधीश मीशं धियांगरिम क्रिश्णं चतुरात्मानं निश्क्रिय मरी मथनं नमत चक्रधरं विशम बान लीला नामकस्य प्राकृत ग्रंथस्य अधो लिखितम उदाहरणं यत्र अरथां तरण्या से कभी कर्मणह उज्वलह परिपाकह अंतर गर्वितह ताला जा अंधि गुणा जादाते सही अहेई धेप्पंती रई किरणा नुग्रिहीतानी भवंती कमलाई कमलाई तदा जायंते गुणा यदाते सहर्देयर ग्रिहींते रविकिरणा नुग्रिहीतानी भवंती कमलाई कमलाई एवं आनंदवर्धन भवभाशावित स्रेष चित्र बंध रचना दिशा आनंद वर्धनस्य देवी शतकम प्रसिद्धम एव तस्य काभ्यशास्त्री यह ग्रंथ अपी कवित्व पूर्ण एव प्रप्यते प्रायह कारिका प्रकतने अनुष्टुप आरिया चंदसोहु प्रयोगा भवती किन्तु धन्यालोके महा काभ्येशु प्रियुज्यमानानी शार्दूले विक्रीडित शिखर्णी उपजाती प्रविर्तीनी चंदांसी प्रियूंते अयम आचारियह ताद्रिशं जद्धाती एतेन अस्यकवित्वम स्पुट मेव आनन्द वर दव्रदनत्से आचारियत्वम काभ्यान्तसतथव चिंतनमालायां धन्यालोकः मध्यमणी सुमेरुह इव विद्यते। धन्यालोकं विरक्ये काभ्यारचनायाह सरवस्व भूतनस्य व्यंग्यार्थं तत्थ चे तस्य व्यंजकस्य शब्दस्य अरथस्य चे महत्वं प्रतिपादितं। सहर्दयाह धनितत्वेन परिचिताह अभवन। धनि विरोधिनाम उचितं उत्तरं धनिकारेन आदाई। व्यंजना व्यापारह व्यंजक वर्ण पदादि द्रिष्ट्या भेदो पभेद सहितं विस्त्रितं सोदाहर्णं चे निरूपितं। काव्य व्यंजना वृत्तेह अनिवारियत्तं प्रमाणी कृतं। गुण, रीति, रस, अलंकारा दीनाम, काव्यशू समुचितं स्थानं निर्धारितं। रसावेशस्य विवस्थायाम, रसस्य विरोध अविरोध योहो परिहारह कृताह। कविप्रतिभयासह, ध्वनेहें अविनाभाव संबंधा अवधारिताह। काव्य जगति, नवीनत्वं, आनेतुं, ध्वनियुक्त रचनानाम, महत्वं, आरेखितं। काव्या लोचनायाह, नितांतं सूक्षमं, नूतनंच वर्त्म समालोकितं। आनंदवर्दनाह, श्रेष्टह सहर्दयाह, लब्ध परमार्था दार्शनिकह, परमभक्तह आचार्यस्च आसीत। तत कथनम एव अत्र प्रमाणं, या व्यापारवती रसान रसैतुं, काचित कभीनाम नवा, दृष्टिर या परिनिष्ठितार्थ विश्यों मेशाच वैपस्चती, तेद्वे अप्यवलं व्यविश्चो मखिलं, निर्वर्णयंतो वयं, श्रांता नैवच लब्ध मब् शयन तद्भक्ति तुल्यं सुखं, आनन्द वर्धनस्य दाशनम पांडित्यम चे विचार्यामा, आनन्द वर्धनह, भगवत तत्व, अविद्या, सदसततत्व, अव्यक्ततत्व, पुरुशार्था दीनाम यथावसरम चरचाम करोती, तदा तस्य दाशनिकं ज्ञानम स् मोक्षम, भगवत प्राप्ति साधनम परति पादियती, क्वचिक्च भगवत प्राप्तेहे उपायम पी कथयती चतुर्थे उद्योते, महाभारतस्य अंगिरस परति पादना वसरे, यथा पांडवादी चरित वर्णनस्यापी वैराग्य जननतात परियात वैराग्यस्यच मोक्ष मूलक अत्वात मोक्षस्यच भगवत प्राप्ति उपायत्वेन मुख्यतया गीतादिशु प्रदर्शित अत्वात परब्रह्म प्राप्ति उपायत्वमेव परंपरया दार्शनिकस्य क्षेत्रस्य अन्यतत्वानी अपी सजानाती स मीमांसा याह शब्दार्थियोह मध्य अउत्पतिक संबंधस्यापी चर्चाम करोती अबिधा लक्षणा भक्ति गुण वृत्ति प्रवर्तिनाम बिविधरूपेन उलेखम अपी प्रमाडियती स स्वयुगस्य निश्पन्य साधनायाह गूढग्रंथी नाम रहस्य वेत्ता अस्ति एता द्रिज्ञानम विना शास्त्र विचारह नसंभव्यते व्याकरण शास्त्रस्य सा परमाह भक्ताह व्याकरणं सा प्रथमं दर्शनं मनुते ध्वनिही इती शब्दहा तस्मादेव ग्रिहीताह ध्वन्यालों के प्रथम कारिकायां बृत्तवू बुधैही काब्यतत्व विद्विही काब्यम ध्वनिरिती संगितं अत्र बुधै इत्यस्य वय्या करणें ही इती अरथाह नकेवलम कृताह किन्तु त्रयोधश्याम कारिकायाम सूरिभी कतिताह इती विद्वत उपग्येय मुक्तिही नतु यथा कथंचित प्रवृत्येती प्रतिपाध्यते। प्रथमेही विद्वन्सों वय्या करणाह व्या करण मूलत्वाथ सर्व विद्यानाम् तेच्छ शुयमानेशु पदेशु ध्वनिरति ब्यवहरंती तथाईवा अन्यही तनमतानोसारिभी सूरिभी काभ्य तत्वार्थ दरशिभी वाच्य वाचक सम्मिश्रह शब्दात्म काभ्यम इति व्यप्यदेश्यह उपव्यंजकत्व साम्याद धनिही इति उक्तः धन्यालों के रस वैशिष्ट्य प्रतिबादने प्रोक्तम यत द्रिष्ट पूर्व पदार्था अपी रसयोगेन वसंतर्थ विट्ष सद्रिशाह नवाभांति वस्तुतह काभ्यवाक भिन भवति लोक विवहारस्य या भाषा सा सामान्य द्रिश्यमान जगत बोधिका भवति काभ्यवाषा वक्रोक्त युकता अभिव्यंजना युकता भवति यत्र बिधिवाक्ये अपी निशेद बूधाह निशेदे चापी क्वचित बिधि अवगम्यते यथा उक्तम शिव लीलारणवे यानेव शब्दान वयमाल पामो यानेव शब्दान वयमुल लिखामह तैरेव विन्यास विशेश भव्यई सम्मोह यंते कवयो जगंती वक्रोक्तियो यत्र बिभूशनानी वाक्यार्थ बोधा परमप्रकर्षः अरथेश बोधे शभिधैव दोशः सरणिह कवीनां तत्रांत रेशु प्रतिपाध्यमानास ते ते पदार्था ननुते तयेव निर्वेद भीशोक जुगुप्षित अन्यप्यायांति साहित्यपते रसत्तों संप्रती अधीतस्य पाठस्य निश्कर्षम प्रस्तों मिं वस्तुतह आनंद वर्धनात प्राक् गुण डितर्शाधी नि प्रतिपाधितानि तानी सरवानी ध्वनि-काव्य प्रकारि समन्वितानी आनंद वर्धनाचारीयन रसद्धन ही, अलंकारत्धन ही, वस्तुद्धन ही, इतिरूपेण, धनेहें त्रैविध्यम प्रतिपाद्य, नवा कापी शरणी ही उद्भाविता, वरणे, पदे, वाक्य, प्रबंधेच, सर्वत्र धनेहें अवस्थिति ही अन्वेशिता, प्रतिष्ठापिताच, रसे नसहा, धनेहें अन्ता संबंधाः पी अवधारिताः, कुंतको यद्यपी वक्रोक्ति दिशा, काव्ये विचारं करोती, तामचे प्रसिद्धा विधा व्यतिरेकिनी विचित्रईवा विधा इति कथयती, किन्तु धनिकार सद्रिशं एव वरणे, पदे, वाक्ये, प्रबंधे चे वक्रोक्तिम स्विक्रित्य तद बिमाननं क्रियते, अतहा आनंद वर्धनह पूर्वान आद्रियते नूतनान भ्रिशं प्रेरियती, नात्र काचित शंशीतिही धन्यवादहा, यॉए व्रिऊन स्विक्रिंट्स, भी होगा वर्झन है, अत्र कुम्लीन स्विक्रेरिणे,些ि èन् सविक्र रवस्दिक्ट्वादेक्रेet,